बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है, बीजेपी के बड़े नेताओं को 2024 की ज़िम्मेदारी दे दी गई है, जिससे बिहार के जनता को कैसे लुभाना इसका प्रयास जारी है। इधर तेजस्वी यादव ने साफ़ शब्दों में कहा है कि बिहार की जनता किसी भी लोभ लालच में नहीं आएगी, 24 में देगी अपना बड़ा रिज़ल्ट। मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि राहुल गांधी के साथ हो रहा अत्याचार का अब सीमा समाप्त, अत्याचार के लिए अब हम बलवान होंगे। लालू प्रसाद यादव के चाहने वाले लोगों के लिए बड़ी खुशखबरी निकलकर सामने आई है। आइए देखते हैं क्या है बड़ी और महत्वपूर्ण जानकारी। समझने की कोशिश होगी कि बिहार के चर्चित पत्रकार एवं यूट्यूबर मनीष कश्यप को तमिलनाडु पुलिस ने फिर से रिमांड पर लेने की बातें क्यों कही और जानने का प्रयास होगा कि एक बार फिर से किस तरीके से, जी हाँ, कहीं ना कहीं अमित शाह 2024 की राजनीतिक बिहार में चमकाने का प्रयास कर रहे हैं। सबसे पहले वीडियो को आगे बढ़ाएँ उससे पहले अगर आपको लगता है दोस्तों कि 24 में तेजस्वी का जलवा बिहार में देखा जाएगा या तेजस्वी यादव अपने जलवे के कारण पूरे बिहार में फेमस होंगे, तो आप इस वीडियो पर 5000 से ज़्यादा लाइक कर अपना सपोर्ट और समर्थन करना ना भूलिएगा। 5000 से ज़्यादा लाइक कर अपना सपोर्ट और समर्थन जरूर कीजिएगा। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता देना चाहते हैं कि तेजस्वी यादव बिहार के वो नेता हैं जिन्होंने अपनी खुद की जब मजबूती के साथ एक ताकत भरते हुए कहा कि देखिए मैं मजबूत हूं और मेरी पार्टी मजबूत है, शायद इसीलिए हमें प्लान किया जा रहा है परेशान करने की, पर मैं परेशान नहीं होऊंगा और इस परेशानी का मैं जो है वो आगे बढ़ाऊंगा, कहीं ना कहीं इस परेशानी को मैं ख़त्म करूंगा। तो ये तमाम चीज़ें जो हैं वो सामने निकल कर के आई। लेकिन अपनी राय हमें कमेंट में दीजिएगा कि आप इसके बारे में क्या सोचते हैं और क्या इसके बारे में अपनी विचार रखते हैं। आपकी सभी छोटी बड़ी खबरों को जानने की जानकारी हम रहती है कि तेजस्वी यादव अब जो है कहीं ना कहीं एक मोटिवेशन के साथ काम कर रहे हैं, उनकी एक ताकत मजबूत हो रही है और अपने मजबूत ताकत के साथ। बड़ी खबर तो ये है कि सम्राट चौधरी को जिम्मेदारियों को दिए जाने के बाद में सम्राट चौधरी अब जी हम अब उस मुकाम पर हैं जहां से बीजेपी को आगे बढ़ाने का पूरा का पूरा प्रतिभाओं को संवारने और आगे बढ़ाने की तैयारी खुद उनके नाम से होनी चाहिए। अब इसीलिए इस बात की चर्चा थोड़ा ज़्यादा हो रहा है कि इस वक्त कहीं ना कहीं सम्राट चौधरी एक नए भूमिका में हैं, बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष बन चुके हैं और प्रदेश अध्यक्ष की जो काम काज है उसे संभालते हुए पार्टी को कितने मुकाम तक ले जाते हैं उनके ऊपर इसका प्रेशर है, इसका दबाव होगा और अपने कामों को बड़े ही ताकत के साथ वह करते नजर आ रहे हैं। कुछ लोगों का तो ये भी मानना है कि सम्राट चौधरी आने वाले बिहार को बदलेंगे, बिहार की जनता को एक नया सीएम फेस मिला है और सीएम की उम्मीदवारी मिली है कि कहीं ना कहीं जनता इससे भी पावरफुल होगी और अपने आप को कहीं ना कहीं मजबूती से आगे रखने का प्रयास करेगी। अपनी राय हमें कमेंट में ज़रूर दीजिएगा कि आप इसके बारे में क्या सोचते हैं। बढ़ते हैं बड़ी और महत्वपूर्ण खबर की ओर।
बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है इस वक्त मल्लिकार्जुन खड़गे को लेकर के। जी हाँ, मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि देखिए जिस तरीके से बार बार कुछ लोग जो हैं ये कहते नज़र आ रहे हैं कि आ, हमें कांग्रेस पर भरोसा है, तो कांग्रेस ऐसी ताकत अब लगातार बन रही है और कांग्रेस की ताकत जो है कभी भी आ, जो है कमज़ोर नहीं रही है। तो कांग्रेस की ताकत हमेशा से मजबूत रही है, शक्तिशाली रही है, ताकतवर रही है। तो आज हमें ये कह हम ये कह सकते हैं कि कांग्रेस की बढ़ती ताकत के साथ देश में कुछ नया, कुछ बड़ा करने का प्लानिंग तैयार किया जा रहा है, जिसके कारण जो है हम सब मिल करके बड़ा प्लान सेट करेंगे और बड़ा मुकाम तक जाने की कोशिश करेंगे। खैर, अपनी राय हमें आप भी कमेंट में दीजिए लिख करके बताइएगा कि मल्लिकार्जुन खड़गे किस तरीके से 2024 में अपने आप को मजबूत करते हुए बेहतर परफॉर्मेंस की उम्मीदें लगाए बैठे हैं और कितना उम्मीद जो है उन्हें इससे आगे ले जाएगा। बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है इस वक्त और बड़ी खबर यह है कि एक बार फिर से जी हाँ बीजेपी के जी हाँ प्रदेश के मिले बिहार के नेता प्रतिपक्ष की भूमिका में विजय कुमार सिन्हा है। बहुत तेजी से बोलते हैं और अपनी आवाज़ों को रखते हैं। तमाम पार्टी के नेताओं को लेकर के चलने की प्रतिभा भी उनमें है, तभी नेता प्रतिपक्ष की भूमिका जो है वो बीजेपी ने उन्हें दिया है और बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष की भूमिका को निभा रहे हैं। इस वक्त जो है उनके जुबान से निकलने वाली तमाम सुर और ताल कहीं ना कहीं चिंता पैदा कर रही है नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव के लिए, क्योंकि बार बार वो कह रहे हैं कि देखिए नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव ने हमेशा से बिहार को ठगा है और हम अब बिहार को जीतने का काम करेंगे, बिहार को आगे लेकर के चलने का प्रयास करेंगे, क्योंकि बिहार को आगे ले चलने की कोशिश हम लोग जो है वो कर रहे हैं और करने का प्रयास करेंगे। खैर, आपको क्या लगता है इस पर अपनी राय हमें कॉमेंट में दीजिएगा कि आप इसके बारे में क्या सोचते हैं। अपनी विचार हमें कॉमेंट में लिख करके ज़रूर दीजिएगा कि 2024 में आ, किसकी सरकार बनते हुए आप देखना चाहते हैं बिहार में। बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है इस वक्त और बड़ी खबर यह है कि लालू प्रसाद यादव बिहार के एक ऐसे नेता हैं जिन्होंने बीजेपी की हमेशा से कहानियों को समाप्त करने के लिए अपने प्लान को सेट किया है, अपने इतिहास को रचा है और इतिहास में ये भी यह गवाही है कहीं ना कहीं कि जो लालू प्रसाद यादव हैं उनकी मजबूती उन नेताओं में आती है जिन्होंने यह ताकत के साथ भारतीय जनता पार्टी को रोकने का प्रयास किया था या भारतीय जनता पार्टी को कभी रोका हो उन्होंने। तो ये कहा जा सकता है कि भारतीय जनता पार्टी को रोकने के लिए वह जो प्रयास किए हुए वो मजबूत प्रयास था और इसीलिए आज उनकी लोकप्रियता, आज उनकी शक्तिशाली अंदाज आगे बढ़ती है। कहीं ना कहीं वो एक मजबूत नेता हैं और इसीलिए उनकी ताकत जो है मजबूती से देखी जाती है। अपनी राय अब हमें कमेंट में ज़रूर लिख करके दीजिएगा कि आप इसके बारे में क्या सोचते हैं। लालू प्रसाद यादव अभी फ़िलहाल मजबूती से काम कर सकते हैं। बड़ी खबर यह है कि बिहार के चर्चित पत्रकार और यूट्यूबर मनीष कश्यप फिलहाल चेन्नई पुलिस के शिकंजे में हैं और चेन्नई पुलिस जो है तमिलनाडु से जब आज रिमांड खत्म हो रहा था उनका, तो चेन्नई पुलिस आज मनीष कश्यप को लेकर के जज साहब के आवास पर पहुंची थी, जहां मनीष कश्यप को लेकर के सुनवाई हुई। उन्होंने कहा कि चलिए तीन दिन के लिए पुलिस रिमांड पर रखे जाने के बाद में दो दिन के लिए न्यायिक हिरासत में इन्हें भेजा जा रहा है और उसके बाद में आगे की प्रक्रियाओं के बारे में भी ध्यान दिया जाएगा। तो मनीष कश्यप को जज साहब के आवास पर आज ले गया गया। माना जा रहा है कि चौदह दिन की और रिमांड की मांग चेन्नई पुलिस कर सकती है। हालांकि मनीष कश्यप को जो जेल के नियमों के अनुसार उन्हें चौदह दिन तो नहीं बल्कि दो चार दिनों के लिए और पुलिस रिमांड पर दिया जा सकता है। लगातार उनकी न्यायिक हिरासत कंप्लीट हो रही है, जिसके बाद में मनीष कश्यप लगातार एक महीनों से कानूनी जाल में फंसे हुए हैं। एक बार फिर से मनीष कश्यप का दिन लौटेगा। बड़ी खबर तो ये है कि राहुल गांधी की आज लीगल टीम जो है सूरत के हाईकोर्ट में पहुंची, जहां सेशन कोर्ट में इस बात को लेकर के उन्होंने बातों को रखा कि देखिए क्या है कि हम लोग जो है हमेशा से काम करना चाहते हैं और काम के लिए तत्पर रहे हैं, पर कुछ लोग परेशान कर रहे हैं और ये परेशानी को अब आप देखिए, जब कोर्ट में आज राहुल गांधी के लिए पहुंची तो इस पर कई चर्चाएं हुई। राहुल को सूरत कोर्ट से जो है एक बार फिर से राहत मिला है और इसके बाद में सज़ा पर एक बार कहीं ना कहीं पुनः विचार करते हुए राहुल गांधी की लोकसभा सदस्यता जो जा चुकी है उसे वापस दिलाने में एक और मजबूती मिलेगी, एक और बड़ी गुड न्यूज़ निकलकर सामने आएगी। खैर ये देखने वाली बात होगी कि कितना जल्दी राहुल को राहत मिलती है या राहुल कितना जल्दी इन सभी चीज़ों से रिलीज़ होते हैं, लोकसभा सदस्यता कैसे वो मिलती है और कैसे वो अपने आप को आगे बढ़ाते हैं, यह तमाम चीज़ें धीरे धीरे स्पष्ट होंगी, पर आप हमारे साथ बने रहिएगा। बड़ी खबर तो ये है कि आज एक बार फिर पुनः जी हाँ लगातार चर्चों के बाजार के बीच में चिराग पासवान का नाम गरमाया रहा। चिराग पासवान एक ऐसे नेता हैं जिन्होंने हमेशा से बिहार के लिए और बिहारी फर्स्ट के लिए नारा बुलंद किया था। उन्हीं का दिया हुआ नारा है बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट, और बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट का नारा दिए जाने के बाद में लगातार वह एक बार फिर से जी हाँ कहीं ना कहीं तमाम चीज़ों को देख करके वह लगातार आगे बढ़ते हैं। और अब उनके लिए एक बार फिर खबर आ रही है कि चिराग पासवान को भारतीय जनता पार्टी जो है वो अपने साथ ले सकती है। भारतीय जनता पार्टी अगर उन्हें अपने साथ लेती है तो दलित महादलित वर्गों पर एक बहुत बड़ा पैठ हो सकेगा, एक बहुत बड़ी मजबूती हो सकेगी, जिस मजबूती के साथ यह कहा जा सकता है कि एक ताकत, एक मजबूती और एक वह मजबूत शिखर के साथ आगे बढ़ सकते हैं।
बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है इस वक्त और बड़ी खबर यह है कि आज एक बार फिर से कहीं ना कहीं लगातार प्रयासों के बाद में एक बार फिर जो है आप आपको जानकारी के लिए बता देते हैं कि जीतन राम मांझी सुर्खियों में बने हुए हैं और जीतन राम मांझी के लिए कुछ नया और बड़ा किया जा रहा है। जीतन राम मांझी एक मजबूत ताकत हैं और जीतन राम मांझी के लिए बीजेपी एक नई ताकत के साथ उन्हें अपने खेमों में समेटने की तैयारी कर रही है। खैर, आज के वीडियो में इतना ही। हमें उम्मीद है कि आज की तमाम बड़ी खबरें आपको बहुत अच्छी लगी होंगी। इस सुनो सरकार के इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर कर सकते हैं व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम के सभी सोशल साइट्स पर। अगर आप इस वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलिए। अगर सोशल मीडिया के किसी अन्य प्लेटफॉर्म पर देख रहे हैं तो वहाँ पर फॉलो हमें जरूर करें और यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। जय।